इंग्लिश साहित्य में रोमांटिसिज्म यह ऐसा फेज है जिसमें कई महत्वपूर्ण कवियों ने जन्म लिया था। उनमें विलियम ब्लेक, विलियम वर्ड्सवर्थ, S T Coleridge, इन Romantic poets को फर्स्ट जनरेशन Romantic poets कहा जाता है। तो John Keats, पीबी शैली और लॉर्ड बायरन इन्हें रोमांटिसिज्म का सेकंड जनरेशन पोएट समझा जाता है। आज हम रोमांटिसिज्म के second generation poet John Keats के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, ये सत्रह सौ पंचानवे की घटना है। इस साल 31 अक्टूबर को लंदन में थॉमस कीट्स और फ्रांसिस जेनिंग्स इस दाम्पत्य के घर John Keats का जन्म हुआ था। उनके घर की हालत उतनी अच्छी नहीं थी। पास के ही एक स्कूल में उन्हें एडमिशन दिलाया गया। स्कूल के दिनों से ही जॉन को साहित्य से बड़ा लगाव था। जब उन्होंने रेनेसां पीरियड के लेखकों का साहित्य पढ़ा तो वे दंग रह गए। खास तौर पर एलिजाबेथन पोएट एडमंड स्पेंसर का उन पर बड़ा प्रभाव था। जॉन के बचपन में ही उनके पिताजी का देहांत हो गया। फिर उनके मां ने दूसरा घर बसाया, पर उसकी और दूसरी शादी ज्यादा देर तक नहीं टिकी, टिक सकी और उसने अपने दूसरे पति से तलाक ले लिया। इसके बाद वो अपने बच्चों को लेकर अपने मां के यहाँ रहने चली गई। वह जॉन की पढ़ाई फिर से शुरू हुई। कुछ समय तक तो ठीक चला, पर उनके भाग्य में कुछ अलग ही लिखा था। जॉन कुछ चौदह साल के होंगे तब उनके मां को टीबी हो गया और वो उसमें गुजर गई। इसके बाद जॉन का जीवन बड़ा ही संघर्षमय रहा, लेकिन अपने हालात से जूझते उन्होंने अपनी शिक्षा जारी रखी। 1815 में उन्होंने मेडिकल कॉलेज में एडमिशन लिया। वे बड़े गंभीरता से मेडिकल का अध्ययन भी करने लगे। उस समय के अच्छे डॉक्टर बनने की उन्होंने मन में ठान ली थी, लेकिन एक ही साल में उनकी poetry में रुचि बढ़ गई और मेडिकल छोड़ जॉन ने कवि बनने का तय कर लिया। उस समय के और एक बड़े पोएट जिनके संपर्क में कीट्स आए थे, उनका नाम था लेह हंट। वे एक पत्रिका निकालते थे। उस पत्रिका का नाम था द एग्जामिनर। उन दिनों इस पत्रिका का इंग्लैंड के साहित्य जगत में बड़ा नाम था। उन्होंने कीट्स की पोएम ओ सॉलिट्यूड यह अपने पत्रिका में पब्लिश की। इससे जॉन को बड़ी प्रेरणा मिली और उन्होंने पूरी तरह poetry राइटिंग की ओर अपना ध्यान देना शुरू कर दिया। मेडिकल का अच्छा करियर छोड़कर पोएट बने कीट्स को हमेशा ही पैसों की कमी रहती थी। उनको फैनी ब्राउन इस युवती से प्यार हो गया। उनका यह प्यार बड़ा गहरा था, पर अपने प्रेमिका से उनकी शादी नहीं हो सकी। फैनी पर भी कीट्स ने अनेकों कविताएं की है।
दुर्भाग्यवश उनके होते हुए कीट्स की कविता को किसी ने नहीं सराहा, बल्कि बड़े ही भद्दे शब्दों में उनके काम का क्रिटिसिज्म हुआ होता रहा। कीट्स को वैसे बहुत ही कम जिंदगी मिली। John Keats अपनी मां के तरह टीबी के शिकार हुए। वह दिन था 13 फरवरी 1821। उस समय उम्र के बस 25वें साल ही वे गुजर गए। वे जब गुजरे थे तब वे रोम में थे, उन्हें वही दफनाया गया। उन्होंने अपनी जान जाने से पहले ऐसी इच्छा जाहिर की थी कि उन्हें वहां जहां दफनाया जाए उस टोमस्टोन पर उनका ना तो नाम लिखा जाए या गुजरने की तारीख लिखी जाए, इसके बजाय एक वाक्य लिखा जाए। वो ऐसा था, here lies one whose name was writ in water, यानी यहाँ पर वो लेटा हुआ है जिसका नाम पानी में लिखा हुआ है। लेकिन उनके की जाने के बाद सही तरह से उनकी महानता का स्वीकार हुआ। यह कितनी विडंबना है कि कई महान व्यक्तियों की सही पहचान उनके गुजर जाने के बाद ही होती है। अब हम कीट्स के साहित्य के बारे में बात करेंगे। अपने छोटे से जीवन काल में कीट्स ने कुछ छह साल पोएट्री लिखी थी। वो समय था 1814 से लेकर 1820। उसमें के दो साल यानी 1819 और 1820 ये उनके करियर के बड़े ही महत्वपूर्ण साल माने जाते। वे खुद का वर्णन चैमिलियन पोएट ऐसा करते थे, क्योंकि उनका मानना था कि वो अपने साहित्य में स्टैटिक नहीं रहते और जैसी परिस्थिति रही उस तरह से खुद को ढाल देते हैं। सेंसुअसनेस यह तो जैसे कीट्स के पोएट्री का हॉलमार्क है। पाठकों को सेंसों को जगाने वाली कविता उन्होंने लिखी थी। वैसे उन्हें पोएट ऑफ ब्यूटी भी कहा जाता है। Beauty is truth, truth beauty, यह लाइन तो आपने सुनी ही होगी। यह उनके ode on a Grecian urn इसमें के शब्द है। On first looking into Chapman's home, यह उनकी 1816 में पब्लिश हुई सोनेट है। यह उनके पोएट्री की शुरुआती दिनों की कविता है। उसकी बड़ी आलोचना हुई थी। एंडिमन यह 1818 में आई उनकी बड़ी ही महत्वपूर्ण कविता है। इस कविता की ओपनिंग लाइन बड़ी फेमस है, a thing of beauty is joy for ever. यह कविता ग्रीक माइथोलॉजी पर आधारित है। मुझे यह एक बात बताना जरूरी लगता है कि कीट्स पर ग्रीक माइथोलॉजी का बड़ा प्रभाव था। कीट्स ने यह पोएम थॉमस चैटरटन को समर्पित की। शायद आपको पता होगा ये चैटरटन उस समय का बड़ा ही प्रतिभाशाली कवि था जिसकी मृत्यु महज सत्रहवें साल में हुई थी। इसके बाद कीट्स की जो महत्वपूर्ण पोएम है उस पर उसका नाम है इजाबेला और the port of Basil.
कीट्स ने जो बैलेड लिखी थी उसका नाम था ला बेली डैम सैंस मार्सी। अब यहाँ सवाल ये उठता है कि ये बैलेड क्या होता है? तो बैलेड का मतलब है दोस्तों ऐसा दीर्घ काव्य जिसमें कोई कहानी, ज्यादातर प्रेम कहानी बताई गई हो। कीट्स के फेमस Odes के बारे में हम बात करेंगे। 1819 में उन्होंने कुछ छह Odes लिखे थे। वो ऐसे देखिए, ode on a Grecian urn, ode on indolence, ode on melancholy, ode to a nightingale, ode to Psyche and to autumn. ये उनके छह बड़े ही प्रसिद्ध ऐसे ओड माने जाते हैं। इसके बाद हम देखेंगे लैमिया नाम की 1819 में एक बड़ी प्रसिद्ध कविता कीट्स ने लिखी थी। ये हीरोइक कपलेट में लिखी गई पोएम है जिस पर बर्टन के एनाटॉमी ऑफ मेलनकली का बड़ा प्रभाव था। हाइपेरियन ये 1820 की कविता है जो इपिक था एक्चुअली, पर वो कीट्स पूरा नहीं कर पाए है। The fall of Hyperion a dream, यह भी रचना वो पूरी नहीं कर पाए। ओथो नाम का एक पोएटिक ड्रामा भी उन्हें लिखना था, लेकिन वो भी उसे अधूरा ही छोड़ के चले गए। ईव ऑफ सेंट एग्नस यह 1820 की उनकी महत्वपूर्ण पोएम है दोस्तों। कविता के साथ ही साथ उन्होंने कुछ लेटर्स भी लिखे। इंग्लिश साहित्य में इन लेटर्स का भी बड़ा महत्वपूर्ण है। उस समय के बड़े ही महत्वपूर्ण Romantic poet थे जिनका नाम था पीबी शैली। शैली ने कीट्स पर एडोनिस नाम की एक पोएम लिखी थी। लेह हंट या शैली, ये दो ही ऐसे महत्वपूर्ण साहित्यकार उन दिनों के हैं जिन्होंने कीट्स की योग्यता को पहचाना था। शायद आपने कोकनी स्कूल ऑफ poetry यह शब्द सुने होंगे। यह उस समय के टीकाकार लेह हंट और उनके पोएट दोस्तों की भत्सना करने के लिए यूज में लाया करते थे। कीट्स गुजर जाने के बाद उनके poetry का महत्व लोगों के समझ में आया दोस्तों, ये बात हम समझ लेंगे। उसके बाद आज तक उनकी कविता दुनिया भर में पढ़ी जाती है। अपने छोटे से करियर में John Keats ने ऐसा काम किया कि सदियों तक उन्हें याद किया जाएगा।